बजट है एक लाग से भी कम और ढूंड रहे हो मार्केट में कोई चपचस के लेक्ट्रिक पाई तो टेंसर नहीं लेने का इसके लिए वीडियो आपको लास तक देखना होगा तो चलिए भी आपका टाइम वेस्ट की शुरू करते हैं साथ ही बैटरी के लाइप को दो गुना जादे बढ़ा देता है डिजाइन और लुक्स की बात करें तो आप इससे स्क्रिंग पर देख सकते हैं जो कि लगबग ओवेन रोवर से ही इंस्पायर लगता है फिलाल इसको कंपनी ये 3 बैटरी आप्शन के साथ लांच किया है जिसमें 2.6 kWh, 3.4 kWh और 4.4 kWh सामिन है रेंज की बात ले तो इसमें आपको depending upon battery आप्शन 110 km, 140 km और 185 km तक का IDC रेने देखने को मिल जाता है इसके अलावा इसमें आपको 95 km पर टिक अंटे की टॉप स्पीड, 52 Nm का टॉर्क, 0-40 माथ 3.3 सेकंड में चले जानवा लेक्सी लेसर, 10.5 kWh का पीक पावर, इन ड्राइविंग मोड्स और भी बहुत कुछ देखने को मिल जाता है जिसको आप स्क्रीन पर देख सकते हैं साथ ही फीचर्स की बात करें तो इसमें आपको बाइक ट्रेक्टिंग, ड्राइविंग अलर्ट सिस्टम, जियो फेंसिंग, पैर्टिक प्रटेक्शन जैसे अनिको फीचर्स देखने को मिल जाते हैं जो आपके ड्राइविंग एक्स्पिरिंस को और भी बहतरीन बनाते हैं वहीं यह बाइक आपको चार कलर अप्संस में देखने को मिलेगी आप यह सोच देऊंगा कि यह सब तो ठीक है लेकिन इसकी प्राइस कितनी है तो मैं आपको बता दूँ कि फिलाल कंपणी में इसे 89-99-99 रुपे की इंट्रॉक्टिव प्राइस पर लॉंच किया है जो एक लाट नाओ जन्नाओ से 99 रुपे तक चाहती है जो कि केवल लिमिटेड टाइम के लिए ही है और आप इस 99-99 रुपे की कीमत पर बुक करा सकते हैं जिसके लिए भी कंपणी जल से जल टेस्ट राइट के बाद सुरू कर जाएगी वह भी अपने सोरूम्स के जली है जिसको लेकर कंपणी का कहना है कि आने वाले समय में लगवल साथ नए सोरूम्स खोलने वाले हैं एक्रॉस डिफरेंट सीटीज जो कंपणी की सर्विस को और भी बहतरी बनाने में हल्प करेगी वही कंपणी आपको इसके बैटरी किसा 3 years और 50,000 km तक की वरांटी दे जाती है जो पहले कंप्लीट हो जाए जो अगर सब कुछ अच्छा ही है तो इसमें बुरा क्या है इसके लिए आपको थोरा वेट करना पड़ेगा जब तक इसके टेस्ट राइट एक्सपिरियंस और रियल नाइफ रिव्यू देखने को नम भी जा तब तक के लिए आप हमसे जुड़े रहें और आपको ये वाई कैसी लगी हमें कमेंट में बताएं